नमस्कार, स्वागात है आपका इंडिया न्यूस 28 में आईए बात करते हैं चमू कश्मीर के कुछ खास खबरों इधानसभा चुनाव के लिए अपना पर्चा दाखिल किया इस मौके पर हजारों समर्थकों और सेकडों गाडियों का काफिला उनके साथ था और पूरे इलाके में भारी पुलिस बंदो बस्त किया गया था फारूक अब्दुल्ला की मौझूदगी ने कश्मीर के राजनीति चुनावी माहौल को फिर से गर्मा दिया है पत्रकारों द्वारा पीडी एफ पार्टी की नेता महबूबा मुप्ती के लगाए गए आरोपों पर सवाल पूछे जाने पर फारूक अब्दुल्ला ने इन आरोपों को पूरी तरह खारिज किया उन्होंने कहा कि उनकी प्रा कश्मीर की स्वायत्ता के लिए महत्वपूर्ण मुद्दा है कश्मीर से व्यूरोंची समीर एहमर तेली की रिपोर्ट किसने उसको मजबूर किया कॉंगरस छोड़ने का कि यह हमसे सब्सक्राइब है और यह भी पर यह हैं कि अधर का रुसुल का एक बयान सामना है अगल वह भी कह रहें कि अन्सी के साथ हमारी कुलेशन ही है विरकि यह कून बला जंदा है इनका तो जो कहना चाहते हैं कहें मैं किसी को रोक तो नहीं सकता है उनकी जमात तो हमार साथ खड़ी है हम उस इतिहाद में हैं और इंशाललह इनके बगार भी उस इतिहाद में रहेंगा असलाम अलेकुम अगर राज़ान इंशी और पीडिपी दोनों खाबू में हैं या आर्टिकल 370 को कभी रेस्टोरी नहीं कर सकते हैं मेरा सवाल इन से है कि कितने साल लगे इनको इसको आटाने में हमें हो सकता किस साल लगे वापस लाने में मगर लाएंगे जरूर यहां की आवाज नहीं है है यह सारे जम्मु कश्मीर की आवाज है यह हमारे लोग की आवाज है उनकी नौक्रिया कहां गई यह दूसरे उसके महफूज़त था उसका जमीन उनकी थी आज क्या हुआ यह कहते हैं ना आतंगबाद 377 की वज़े से हैं मुझे बताएं उनसे पूछे कि आतंगबाद तो पांच साल तो वो को मत करना है आतंगबाद कहां से आया उसका जवाब नहीं और 814 जो एर इंडिया का वो देगाई थे खंधार उसके जिम्वार कौन है और जो मज़ूर अजार वगारा वहां सब है वही ताके कवाद चला रहे हैं मिने निसे कहा था मत्खिट जी मैंने सुना नहीं तो भी यहां हो रहा है उसके जिम्वाद दिल्ली वाली है मज़ूर इंशालला नाशनल कांफरेंस और कॉंकर्स जी थे